Hello students and today we will study history from class 10th and the section which we are going to continue today is Section 1, Events and Processes जिसका Chapter 1, The Rise of Nationalism in Europe आज हम पढ़ने जा रहे हैं आज हम study करेंगे इसका Part 2, The Making of Nationalism in Europe तो आज के अपने इस Chapter में हम पढ़ेंगे की nationalism को कैसी यॉरोप में implement किया गया तो let's get started During the mid 18th century there were no nation states in Europe तो अगर हम बात करें mid 18th century की तो उस वक्त यॉरोप में कोई भी nation states नहीं थे तो जब यॉरोप में nation states थे ही नहीं तो basically वहाँ पे था क्या Well, Germany, Italy and Switzerland जी ने आज हम nation states के तौर पे जानते हैं Mid 18th century में क्या थे? They were divided into kingdoms, duchess and cantons तो Germany, Italy और Switzerland basically किस वे में डिवाइड अप हो रखे हैं? या तो वो kingdoms थे? या क्या थे? duchess. अब duchess basically क्या होता है? ये एक small territory होती है, जिसे कौन control करते हैं? Duke या फिर duchess. तो आप इसमें जादा confuse मत हों, आप सिरफ इसे इतना समझें कि किसी भी kingdom के अंदर एक छोटी territory है, जिसे की duke जो की एक male होते हैं और duchess जो की female होती है, उसे control करते हैं, वहाँ की अब ये cantons basically क्या होता है? Cantons होती है subdivision, यानि एक छोटी division किसी भी area की और again ये इस वज़े से divide किया जाता है ताकि वहाँ पे जो भी administrative purpose है, वहाँ के वहाँ पे हम लोग handle कर सके और अच्छे से manage कर सके और अरियास को. अब cantons को अगरा थोड़ा और अच्छे से समझना चाहते हैं, तो आपको मैं जरफ ऐसे पता सकते हूं कि जैसे इंडिया की बात करें तो वह किस वे में डिवाइड हो रख है, एक तो उसमें states हैं, फर्दर जो states हैं उनको उनको कैसे divide किया हो उसमें अलग-अलग districts बना रख जो भी government के नए rules and regulations आते हैं, तो जो ये district हैं ये subdivision है इसी को आप ऐसे समझ लें कि ये क्या होती हैं, अब जब हमें ये पता चल चुका है कि यॉरप में बेसी किस वे में अरियास डिवाइड हो रखे थे, kingdom, duchess, or cantons में तो इसमें इंट्रस्टिंग आपको ये बताते हैं कि जितने भी ये kingdoms उगेरा होते थे ना, इसमें एक कमाल की चीज़ ये होती थी कि जो इसमें लोग रहते थे थे ना, उनमें कुछ भी common नहीं होता था, they had nothing in common, इतनी जादा diversity होती थी, या तो लोगों की languages अलग होती थी, या फिर उनकी ethnicity ही अलग होती थी, जब हम बात करते इतनी सिटी की, तो इसका मतलब ये होता है कि वो अलग-अलग cultural background से आते थे, so basically हम ये कह सकते है कि जो लोग इन kingdoms में रहा करते थे, उनके बीच में कोई भी collective identity या common culture नहीं होता था, ऐसा कुछ भी उनमें common नहीं होता था, सब की अलग भाशा है, अलग culture है, अलग ethnicity है, तो basically common उनमें क्या होता था, common सिर्फ ये होता था, कि वो एक kingdom के अंदर रह रहे हैं, यानि एक कोई ऐसा राजा है, जिसने बहुत बड़ा empire अपना खड़ा कर लिया, तो एक single king है, जिसका empire है, और वो उसके अंदर रह रहे हैं, इसकी सबसे बड़िया example किसे कहा जाता है, हाब्सबर्ग empire को, अब हाब्सबर्ग empire को इसलिए सबसे बड़िया example माना गया है, क्योंकि एक ऐसा region था, जिसमें अलग-अलग areas cover हो रहे थे, अलग-अलग भाशाएं बोलने वाले लोग cover हो रहे थे, कैसे, जैसे कि जो ये rule चल रहा था, हाब्सबर्ग empire का, तो इसमें क् जैसे कि आस्ट्रिया, टायरोल, हंगरी और बोहेमिया, अब यहाँ पर देखिए, आपको map में ये आस्ट्रिया दिखाया गया है, और ये टायरोल दिखाया गया है, अब यहाँ पर जो लोग रह रहे हैं, अगर हम हंगरी को छोड़ते हैं, तो बाकी लोग जो हैं वहाँ जो अरिस्टोक्रेट्स हैं, वह कौन सी भाषा मोलते थे, जर्मन लांगविज, जो हंगरी था, वहाँ पर माग्यार लांगविज जो थी, वो बोली जाती थी, तो यानि आप क्या देख रहे हैं कि, आलग लग लांगविज बोलने वाले लोग, किसके अंदर आ रहे हैं, ह इसा किंडम जहां पे कि लोग लग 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 इतने ग्रुप से, तो वह आप देखी पा रहे हैं, कि हैप्सबग एंपायर गंडर ऐसे एरिया जा रहे हैं, जहां पे डिफरेंट भाषाओं का इस्तमाल किया जा रहा है, ऑन दा अधर हैं, इसमें और किस पार्ट की बात करें, तो यहां पे कौन-कौन थे? बोहेमियाज और स्लोवाक्स, अब यह एक अलग तरह का एथनिक ग्रुप है, तो यहां पे थे स्लोवाक्स और इस सिसे में रह रहे थे बोहेमियाज, अब इनका जो कल्चुरल बैग ग्राउंड था ना, वो टोटली डि स्लोवेञ्स, यहां जो यह कैरमियोला एरी आप देख रहे हैं, यहां पे रहा करते थे, और यह सब सब जो हैं, किसके अंडर आ रहे हैं, सब आ रहे हैं, हाब्सबर्ग एम्पायर के अंडर, यानि किंग इनका एक ही है, लेकिन लोग जो हैं, वो अलग-mez авफ़ आ है, क्रोड्स और इस ट्रांसलवेनिया में यानि इस तरफ कौन रह रहे थे रोमान्स तो अब यह देखे कि जैसा कि मैंने आपसे कहा कि किंग्डम्स थे पहली बात नेशन स्टेट तो था ही नहीं दूसरा किंग्डम्स में भी क्या खासित नज़र आ रही है अलग-अलग लैंग किंग्डम्स थे तो हमारे पास एक क्वेस्टन जो यहां पर आता है वो क्या आता है जब हम सब को यह पता ही है कि हमारे पास अलग-अलग लोग रह रहे हैं और डाइवरसिटी इतनी जाद है कि उनमें कुछ भी कॉमन निकल के आई नहीं रहा तो बेसिकली यह जो आईडिया था नाशनलिजम का कि हम यह कंसेप्ट लेके आना है वो भी यॉरॉप में यह बेसिकली आया कैसे उसे समझने के लिए हमें समझना पड़ेगा सबसे पहले वहां की जो सॉसाइटी थी वो किस तरह की थी वहां पर जो सोशल ग्रूप्स थे वो किस तरह के थे और उनकी प्रॉब्लम्स क्या थी So what were the types of social groups and their issues? किस तरह के social groups और उनके क्या क्या issues थे ये भी समझ लेते हैं? Well the society was divided into aristocrates and peasants. Aristocrates हम कहते है rich class लोगों को और peasants कहते हैं उन लोगों को जिसमें की labors आ जाते हैं या कोई बैसे normal cultivators वगेरा आ जाते हैं तो जो यॉरोप की society हो किस वे में डिवाइड हो रखिया या तो वो लोग है aristocrates या फिर क्या है? Peasants है. अब अगर बात करें aristocrates की तो aristocrates were the rich dominating class of Europe. They owned large states. तो aristocrates क्या थे? Rich थे, उनका एक अपना प्रभाव था या नहीं, dominating थे प्रभाव था उनका पूरे यॉरोप पे और इनके बास जमीन जायदार भी बहुत जादा होती थी. यह लोग जो होते थे, they spoke French and their families often had matrimonial alliances. अब आप यहां पे question कुछेंगे कि यह French भाशागा क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं? जरूरी तो नहीं कि सब फ्रांस के रहने वाले हैं. पर भाशागा क्या इस्तेमाल कर रहे है? French का. देखे, जिसे इंडिया में क्या सिस्टम है? जादा तर हम यह मान के चलते कि इफ परसन के स्पीक इंग्लिश वो भी फ्लूएंटली बात कर पा रहा है तो हमारे एक इंप्रेशन बनता है ना कि हाँ, he must be educated, he must be from aristocrate class. तो उसके बीच में एक इंप्रेशन होता था कि लोग क्या करते थे? French Language का जादा यूज करते थे. और aristocrate families यानि rich families में alliances भी होते थे. यानि उनके बीच में आप क्या सकते है family relations भी होते थे. उसके बीचे वज़ा क्या होती थे कि कोई ना कोई common रिष्टेदार ऐसा होता था जिसकी एक दूसरे family में शादियों रखी होती थी. अब एक चीज जो कमाल की थी, हाला कि ये rich जो class थी है, डॉमिनेट कर रही है पूरे यॉरोप पे. वहां कि जो society ये उस पर डॉमिनेट कर रही है, उनका प्रभाव है. लेकिन ये होते थे small in number. मलब ऐसी बहुत few families थी जो की aristocrates थे. तो large number of families कौन सी थी यॉरोप में? A majority of the population was made up of the peasantry. तो जो peasant groups थे न, ये ही सबसे ज़ादा large number में थे वहां पे. तो यहां पे हमें दो चीज़े समझ आगी है. पहला कि दो तरह की society है. एक तो है aristocrates, दूसरे कौन से है? पेसंट्स. अब इन ग्रुप्स में, जो aristocrates है, ये small in number है. लेकिन पेसंट क्या है? किरायदार है, ये चोटे मोटे owners है, ये चोटी मोटी land ही उनके under है. और अगर East और Central Europe के बात करूँ, the land was formed by serfs. ये जो serf dome था, ये पूरा एक इनका system था, जिसके अंदर आप serfs रखते थे, यानि एक तरह से वो bonded labor, आप कह सकते हुआ करते थे. तो यहाँ पे आपको ये समझ आया है, कि जो पीजन्ट है, वो किसमे में, या तो वो tenants के तौर पे काम कर रहे हैं, या serfs के तौर पे काम कर रहे हैं, अब जब ये society दो groups में बटी हुई थी, और mid 18th century चल रही थी, उस दोरान ना कुछ चीज़े change भी हो रही थी. तो जैसे जैसे 19th century आती जा रही थी, योरोप में कुछ अलग तरहां की improvements हो रही थी, वहाँ पे कुछ economic और political changes आ रहे थे, वहाँ पे industrialization भी आ रहा था, तो क्या चीज़ें हो रही थी, चले उसके बारे में भी समझते हैं. Industrial growth in Western and Central Europe led to the growth of towns and emergence of a new commercial class. तो क्या चीज़ होने शुरू होगी? जो Western Europe था, वहाँ पे industrial growth भी आगी, Central Europe में भी क्या हो गया? Industrial growth अगी, अलग-लग industry setup होने लग गी, नए-नए business खुलने लग गे, और जब नए industries और नए business बने, तो साथ ही साथ नए शहर भी बनने लग गे. और इस सब के साथ एक नए class जो थी, वो हमारी social system में आके जुड़गी, वो class कौन सी थी? commercial class. अब तक सिरफ दो ग्रुप्स थें ना, society में, aristocrats थे और peasants है, अब क्या हो गया? अब तीन ग्रुप्स बन गए है, अब एक commercial class भी आ गई है. तो अब जब हमें पता है कि society कैसी हो गई है, तीन ग्रुप्स में बढ़ गई है, तो अब हम बात करेंगे कि इनके issues क्या थे, ऐसी क्या समस्य आए थी, जिसकी वज़े से फिर ये nationalism की और बढ़े. वेल जो ये commercial class थी ना, इसमें basically किस तरह के लोग हुआ करते थे? Working class population हुआ करती थी, middle class की, जिन में कुछ industrialist भी होते थे, business man होते थे, और साथ ही professionals भी होते थे. अब ये जब एक नई class आ गई, तो इनके अपने कुछ issues भी arise हो गए. और जैसे इनके issues arise होते गए, तो इन्होंने क्या करना शुरू किया? The educated liberal middle class started demanding liberal nationalism. इन्होंने क्या कहा कि हमें क्या चाहिए? Liberal nationalism चाहिए. अभी इनकी demand तो हमें पता चल गई कि इन्हें चाहिए क्या है liberal nationalism. पर ये liberal nationalism आखर होता क्या है? Well, अगर बात करें middle class की, so उनके लिए what did liberal nationalism stand for? Well, it was freedom for the individual, equality before law and right to property. तो इन्हें क्या क्या चाहिए? एक कि हर individual की freedom हो. मतलब अगर मैं अपनी बात कर रही हूँ, तो मैं ये चाहती हूँ कि मेरे बास freedom हो, मुझे किसी तरह से किसी चीज़ के लिए force ना किया जाता हो, मुझे कहीं पे भी कोई बंदग बना के ना रख सके, right? और equality before law हो, यानि चाहे आप rich हैं या poor हैं आपके लिए law एक समान होगा. कोई आपको benefit नहीं मिलेगा अगर आप aristocrate families हैं और कोई आपको ज़ादा suppress या torture नहीं कर सकता बिकर आप एक peasant class से हैं. और साथ ही क्या होना चाहिए? राइट to property होना चाहिए. कि जो land मेरे पास है, त तो liberal nationalism क्या चीज थी? कि हमारे पास एक freedom हो, हमारे पास equality हो और हमारे पास अपने कुछ rights हो. जिसे कौन दिमांड कर रही थी? जो ये नई एक middle class यानि commercial class दिमांड कर रही थी. अब liberal nationalism जो word है ना, इसके भी अलग-अलग आप कह सकते हैं माइने हैं, अलग-अलग लोगों के जिसे आम middle class के लिए तो ये तीन चीज़े सबसे धादा important थी. लेकिन अगर बात करें इसी चीज की economic sphere में, in economic sphere, freedom of market and abolition of state imposed restrictions on free movement of goods. तो economic sphere में, लोग क्या चारे है, economic sphere का मतलब होता है, जब हम एक business man के point of view से सोचते हैं. तो liberal nationalism इन लोगों के लिए क्या चीज था? कि एक तो freedom of market हो. दूसरा, state imposed restrictions जो है, उन्हें हटा दिया जाए. मतलब जो भी राजा का या government का control है, बहुत जादा हर business पे उसको हटा दिया जाए. ताकि free movement हो सके goods की. जो भी हाप sale या purchase करते हैं, वो easily हो सके. इस चीज को अगर आप समझना चाहते हैं, तो यहाँ आपको एक example देते हैं कि 19th century में, मतलब जो first half था ना, 19th century का, तो उस दोरान क्या चीज थी कि जैसे जो German-speaking regions थे ना, बहाँ पे Napoleon ने अपना control इस्टैबलिश कर लिया था, हमने फर्स पार्ट में ये चीज पड़ी थी कि जो Napoleon थे वो इतने अच्छे military leader थे कि उन्होंने बहुत बहुत वास्त हिसे कि अपना control इस्टैबलिश कर लिया था, तो जो German-speaking regions थे ना, वहां कि हम आपके एक example बताते हैं कि उसमें क्या चीज चल रही थी, तो Napoleon की वज़ए से यहां पर क्या चीजे हुई, वेल, Napoleon's administrative measures had created the following, तो वहां पर German region जो था, वहां पर क्या बनके, देरवर 39 princely states, मतलब 39 ऐसे states बनके जो कहा थे princely states थे यानि वहां पर अलग अलग प्रिंसिस थे जो कंट्रोल कर रहे थे, अब यहां पर समस्या सबसे बड़ी क्या थी, एक थी कि डिफरेंट करंसी थी, डिफरेंट ही मेजरमेंट्स थी, यानि 39 princely states में अलग अलग सब की अपनी करंसी चल रही है, जैस मेजरमेंट्स को आप ऐसे समझें कि अगर कहीं पर 1 kg is equal to 1000 g तो किसी एरिया में यह है 500 g और हो सकता है थर्ड एरिया में यह रह जाए सिरफ 200 g तो यानि अलग अलग मेजरमेंट्स चल रही है, इतना ही नहीं कस्टम ड्यूटी भी वेरी करती थी, तो कस्टम ड्यूटी वेर तो इस दौरान क्या प्रॉब्लम आती थी कि मान लीजिए एक सेलर है जो कि हैंबर्ग से चला है नूरंबर्ग तक तो अगर 1833 एर चल रहा हो और एक सेलर हैंबर्ग से नूरंबर्ग की तरफ जा रहा है क्योंकि उसे अपने गुड्स बेचने है तो उसको प्रॉब्लम के जितने भी अलगला कस्टम बेरियर जाते थे ना यानि कस्टम ड्यूटी जहां देनी पड़ती थी टैक्स देने पड़ते तो कितना वेरी कर रहा है कहीं पे तो सिरफ 5% है कहीं पे 11% तक हो जाता था तो इसकी विजह से क्या होता था कि लोग जो थे उन्हें बहुत जादा दिक्कतों का सामना करना पड़ता था अब दिक्कत कैसी थी कि बहुत ज़्यादा ताइम कंज्यूम हो जाता था जब आपको ड्यूटी को कैलकुलेट करना पड़ता था क्योंकि हमने ये बात की ना कि एक जगह तो 5% चल रहा है और दूसरी जगह 11% चल रहा है कस्टम ड्य तो ऐसे टाइम में बहुत ज़्यादा ताइम कंज्यूमिंग हो जाता था इसी सो अगर आप समझना चाहते तो आपको एक एक जामपल देते हैं क्लॉथ की अब क्लॉथ की एक्जैंपल में क्या था कि क्लॉथ वस मेज़र इन एली जैसे आज के ताइम अगर हम किसी में कोई कपड़ा परचेज कर रही हूं तो वहाँ पे जो मुछ पर टाक्स लगेगा वो बहुत ही लेस लगेगा रीजन बीं कि वहाँ पे जो एली था ना वो बहुत लेस होता था कैसे जैसे देखिए अगर हम वान मीटर की बात करें उसका मतलब क्या होता है 100 सेंटी मेट तो यह सपोस कर लीजिए कि 1 एली जो है वो भी 100 सेंटी मेटर के एक्वल ही है तो जो फ्रांकफर्ट में हम इसे परचेज कर रहे हैं तो हो सकता है वहाँ पे 1 मीटर यानि 1 एली इस इकॉल तो हाँ मच 50 सेंटी मेटर तो वहाँ पे टैक्स कम देना पड़ेगा ऑन दे अग अगर यही कपड़ा हम नियूरेंबर्ग में परचेज कर रहे हैं तो वहाँ पे जो एली था उसकी मेजूर्मेंट जादा थी अगैन हम यह सोच लेते कि वहाँ पे 100 सेंटी मेटर था तो वहाँ पे टैक्स जो था वो बहुत जादा देना पड़ता था तो इस वाज़ा से स सिच्वेशन से बचने के लिए लोगों ने क्या कहा वेल दे डिमांड दे अफ वाट दे मांड अफ यूनिफाइड एकनॉमिक टेरिटरी उन्होंने कहा कि आप एक यूनिफिकेशन कर दीजिये पूरे एकनॉमिक टेरिटरी का अब तै कर दीजिये कि पटिकुलर हमारे हमारा वेस्ट ना हो तो इस सब डिमांड के वज़ा से क्या चीज हुई अब पूशया ने वही प्ले इंपॅर्ट भिक जानेगे कि पूशया ने एक बहुत आते एक जंपॉर्टेंड रॉल भी प्ले किया था जिर्मन हिस्टरी में तो well वापे साते 1834 पे तो इन्होंने क्या कहा है अब लोगोंने कि उन्हें solver-in जो है वो बना दिनी चाहिए solver-in क्या होता है custom union तो basically जो traders थे वो क्या चा रहे थे कि एक custom union होनी चाहिए जहां पर कि कुछ fix rates होने चाहिए taxes के और कुछ fix measurements होनी चाहिए so that जब भी कोई trader अपना product लेके कहीं पे जा रहा है sale या purchase करने के लिए तो उसे किसी भी तरह की बार-बार की calculation और time wastage से उसको छुटकारा मिल सके तो जब solver-in form up हुए तो उसका फाइदा क्या हुआ well tariff barriers were abolished अब जितने भी tariff barriers है जहां पे भी आपको हर place पे हर city पे जगह tax pay off करना पड़ता था वैसा नहीं रहा और reduced currencies from 30 to 2 जैसे कि हमने पहले starting में पढ़ा क्या था कि 39 princely states और बहुत सारे उनके currencies भी थे तो 30 तरह की currencies थी जिसे उन्होंने क्या कर दिया reduce कर दिया और अब सरब 2 ही currencies रहे गई next उन्होंने क्या क्या creation of railway network अब जितना जादा बढ़िया railway network होगा जितना बढ़िया transportation होगा किसी भी जगह में वहाँ पे क्या होता है goods की movement हो चाहे चाहे लोगों की movement हो वो बहुत ही smooth रहती है तो इस वज़ा से यह traders के लिए बहुत ही beneficial प्रूव हुआ क्यूंकि अब उनके जो goods थे वो easily move कर सकते थे अब ना सिर्फ goods सब आगे और क्या हुआ well while various changes were occurring in Europe a new thing happened that again turned Europe towards conservatism कहां तो हमने यह बात की कि अब लोग क्या कह रहे है पुचा रहे है कि आप reforms लाईए custom unions बनाईए लोगों को rights दीजिए उनके equality होनी चाहिए law के सामने और उनके freedom के लिए भी वो demand कर रहे है कितना कुछ वो अपने लिए reforms जो है वो उसकी उमीद कर रहे है demand कर रहे है but इन सब चीजों के बीच में जहां कि सब कुछ अच्छा भी हो रहा था बड़िया changes भी आ रहे थे again कुछ ऐसा हो गया कि जहां लोग जा रहे थे किस तरफ जाना liberalism की तरफ जाना Europe कहां पे टरन कर गया conservatism की तरफ तो आखिर यह सब चीजे हुई क्यों well यह सब हुआ था because of the fall of Napoleon in 1815 अब Napoleon Bonapart जिने आप इस image में देख रहे हैं हमने इनके बारे में first part में यह पड़ा था कि इन्होंने क्या किया था इन्होंने Europe के बहुत ही major हिससे पे अपना control established कर लिया था and not only this इन्होंने बहुत अच्छे reforms भी ले के आये थे जिसकी वज़ा से काफी बहतरी भी हुई थी but 1815 में इन्होंने एक यूद लड़ा वो यूद इन्होंने लड़ा था वाटरलू में तो वहाँ पे क्या हुआ Napoleon lost the battle of Waterloo और ये जो Waterloo में इनका यूद हुआ थे इनके साथ हुआ था with the combined forces of Britain and Prusia तो जब ये Britain और Prusia एक तरफ हो गए तो Napoleon को हराना इनके लिए जादा मुश्किल नहीं रहा और finally Napoleon की हार हुई कहाँ पे Waterloo में तो इसके बाद जो बाकी के राजा थे उन्होंने ये डिसाइड किया कि हम कंसरवेटिजम को वापिस से ले के आएंगे So, the conservatives wanted to strengthen the traditional institution with some modernization तो अगर traditional institution की बात करें पहले अगर कंसरवेटिजम की बात करें उसमें क्या चीज होती थी किंग का रूल होता था प्लस उसमें किस तरह की चीजे हुआ करती थी कि आप एक तो चर्च को जो थे importance मिलती थी यानि जो कलर्गी होती थी उनको importance मिलती थी है ना next क्या होता था किंग obviously एक important person होता था और जितने भी उनके पराने system थे ना कि aristocracy होगी एक उनके dominance होगी क्लरगी की अपनी dominance होगी और किंग की भी अपने अप्रभाव होग एक dominance होगी तो यह क्या रहे थे वापस से हम उसी चीज को यॉरोप में लेके आएंगे इन्होंने एक चीज यह भी सोची कि हम थोड़ा बहुत modernization करेंगे यानि थोड़े बहुत ऐसे reforms रखेंगे so that जो लोग यहां पर यॉरोप में रह रहे हैं उन्हें बहुत जादा परिशानी ना हो प्लस वो conservatism को favor करने लग जाएं तो उसके लिए एक तो उन्हें ने modernize किया आर्मी को well यहां modernize आर्मी को उन्हें इसलिए किया so that जब भी उन्हें कभी ऐसा लगे कि उनके खिलाब कोई विद्रोख खड़ा हो रहा तो वो उस चीज को curve down कर सके second was efficient bureaucracy अब उन्होंने ये कहा कि हम एक अच्छी administration चलाएंगे ताकि लोगों को जादा दिक्कत ना हो उसके लिए उन्होंने एक बढ़िया bureaucracy तियार की third what they did was abolition of feudalism and serfdom अब ये feudalism और serfdom एक ऐसा concept था जिसकी वज़से जो peasant class थी जो आम जनता थी उन्हें बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ता था जैसे कि अगर बात करें इसमें क्या चीज होती थी कि जो king होता था वो land जो था वो किसको दिया करता था lord को और lord को lands इस वज़से दिया जाता था कि जब कभी king को जरूरत पड़े तो lord अपनी personal army king को प्रवाइड करें किसी भी उद में जाने के लिए lord ये finally land जो था ये serfs को दे दिया करता था रेंट पे और जो रेंट होता था वो इतना जादा होता था कि कहीं बार उसको pay off करना बहुत जादा मुश्किल हो जाता था तो इस तरह कि जो एक कह सकते बुरी प्रथाएं थी उनको योरोप में खतम कर दिया गया किनके द्वारा कंजरवेटिस के द्वारा अब अपने इस कंजरवेटिसम वे व्यूपॉंट के साथ ये लोगों ने कहां पे मुलाकात की वियाना में तो वियाना में जब ये मिले 1815 में तो इन्होंने एक ट्रीटी साइन की जिसे क्या कहा जाता है ट्रीटी ओफ वियाना जब आप बात करते हैं ट्रीटी ओफ वियाना की तो वहाँ पे एक क्वेशन आपको ये अराइज होता है कि इस कॉंग्रिस को होस्ट किस ने किया था वेल वो एक आस्ट्रियन चांसलर थे जिनका नाम था ड्यूक मेटरनिच तो इस ट्रीटी ओफ वियाना को साइन करने के लिए यानि इस मीटिंग में शामिल होने के लिए वो सब ही लोग आए जिन्होंने नेपोलियन को हराया था जो चाहते थे कि नेपोलियन चला जाए और कंसरवेटिजम वापस आ जाए तो इन्होंने एक meeting की, बैट के कुछ decisions लिये और उस Vienna Treaty का, यानि उस Vienna Congress का जो outcome था, यानि जो result था, वो क्या था? The outcomes of Treaty of Vienna were, first was, Bourbon Dynasty was restored. Bourbon Dynasty, जिसे कि France में अपना राजपाट छोड़के जाना पड़ा था, वो दोबारा से France में आ गई. Next thing was this, कि a series of states were formed on the boundaries of France. अब France की जितने भी boundary वाले regions थे, वहाँ पर क्या बना दी गई? States बना दी गई, इसके पिछे यह था, कि जो France है, वो बहुत जादा क्या नहीं करेगा, आगे जाके यूद करके कबजा करने की कोशिश नहीं करेगा. इसके अलाबा, Genoa was added to Piedmont in the South. अब अगर आप इस मैप को देखें, यह बेसी कली ना इतली का मैप है, लेकिन जिस वक्त की आम बात कर रहे हैं, उस ताइम तक इतली एक कंप्लीट देश नहीं था, यह अलग अलग तुकडों में बटा था, तो यह जो आप पार्ट देख रहे हैं, यह जनुआ है, और इस इसको इन्होंने यहाँ पीड मोंट के साथ क्या कर दिया, एड़ अप कर दिया, इसकी अलावा, Kingdom of Netherlands including Belgium in the North was formed, तो यहाँ जरह आप ध्यान से देखें, यह पार्ट जो आप देख रहे हैं, this is what Netherlands, Belgium को इसी में add up कर दिया, और नौर्थ में एक पूरा Kingdom बना दिया, Netherlands के नाम से, Prusia was given new territories in the western frontier, तो आप मैप में यहाँ देखें, यह आप जो पार्ट देख रहे हैं, this is what, this is Prusia, तो यहाँ पे इन्होंने क्या किया, इसे कुछ नई territories दे दी, इसमें add up कर दी, western frontier में, यानि इसे कुछ extra land दे दी गई, Austria was given northern Italy, तो जबर इस मैप को ध्यान से देखें, यहाँ पे यह रहा Austrian Empire, इसमें इन्होंने क्या कर दिया, Italy का जो northern part था, वो इसमें इन्होंने add कर दिया, Germany and confederation of 39 states was left untouched, तो यहाँ पे देखिए जो German confederation था, इसके बारे में पढ़ा था कि 39 states थी, उसको वैसे का वैसा छोड़ दिया गया, उसमें इन्होंने ना तो कुछ add किया, ना ही वहाँ से कोई land किसी और को minus करके किसी और के नाम पे की गई, तो इन्होंने अब क्या किया, इन्होंने basically जो land है उसका बटवारा किया है कि इन्होंने European powers ने, जो conservators थे उन्होंने, इसके अलावा what they did was, Russia was given a part of Poland and Prussia was given Saxony, तो यहाँ देखिए जो Russia है, इसको इन्होंने यह पोलेंड दे दिया और यह रहाँ आपका Prussia, इसमें इन्होंने Saxony को भी add कर दिया, अब हमें यह तो पता चल गया कि वियाना में एक मीटिंग हुई, जिसके कुछ आउटकम्स हैं और आउटकम्स में basically हो क्या रहा है कि योरोप में जितनी भी जमीन है, उसको अलग अलग पावर्स जो है, बांट रहे हैं अपने हिसाब से, जहां उनको लगता है कि उनको control establish करना चाहि तो उन्हों ने से साब से उस चीज को बांट लिया है, कुछ जो राजा यहां से हट चुगे थे योरोप से वह वापिस से अपनी गदी पे आ गए है, और जब यह सब हो गया और conservatives दोबारा से आ गए योरोप में, उसके बाद जो वहां का रिजीम था, conservatives का वो किस तरह का थ इसके बारे में भी समझ लेते हैं, वेल अगर conservative रजीम की बात की जाए, तो वो किस तरह का था, it was autocratic, अब जब हम बात करते हैं, तो आप इसे यह समझ लेते हैं, कि यहां पे किसी और इंसान की इच्छा का कुछ भी मान नहीं किया जाता, जैसे कि आपने एक वर्ड सुना ह इसे को नहीं पलडता, तो एक आप कह सकते हैं, कि autocratic type का रजीम जो था यहां पे वापिस से आ गया था, censorship laws on newspapers, magazines, अब यहां पे क्या समझ से आगी, कि अगर कोई writer, किसी newspaper या किसी magazine के थूँ यह कहना चाहता है, कि अब जो नया conservative रजीम है, वो गलत आ गया है, या उसके इसी भी newspaper या magazine में, जो conservatism हमारा यहां पे चल रहा है ब योरोप में, उसके खिलाफ आप नहीं लिख सकते, कर्ब्ड revolutionary activities, पास्ट में हमने यह देखा था योरोप में, कि बहुत से revolutionaries जो थे, उन्होंने क्या करना शुरू कर दिया था, डिमांड करना शुरू कर दिया था, क इसके लिए हर revolutionary activity को खतम करने की कोशिश की जाने लगी, तो अब जब conservatives इतने खिलाफ हो गए थे revolutionaries के, तो उस दोरान revolutionaries ने क्या करना शुरू किया, तो चलिए बात करते हैं, revolutionaries के बारे में, well, after 1815, the revolutionaries started forming secret societies to spread the idea of liberty and nationalism, तो basically 1815 के बाद में, क्या होने लगा, जितने भी क्रांतिगारी लोग थे, इन्होंने क्या किया, इन्होंने अपनी कुछ secret societies बना ली, यानि गुपचुप तरीके से अपनी कुछ societies बनाने लगे, और जिसमें ये क्या करते थे, बढ़ावा देते थे, किस तरह का, कि एक संदेश लेके आते थे लोगों के सामने, क अपने एरियाज में, अपने देशों में वापिस लेके आईए, क्योंकि हमें conservatism नहीं चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही oppressive है, autocratic है, और हमारे लिए अच्छा नहीं है, बेसीकर ये जो revolutionaries होते थे, चाहते क्या थे, कि एक तो हमें nation state बनाना है, दूसरा, जितना में monarchical system है, खतम कर देना है, तो इस तरह के revolutionaries में बहुत ही important revolutionary हुए इटली में, जिनका नाम क्या था, जोजेपे मजीनी, तो अब आप जिने यहाँ image में देख रहे हैं, ये कौन है, ये है, जोजेपे मजीनी और ये बहुत ही important revolutionary हुए है इटली में, he was born in Genoa in 1807, तो इनका जनम कहां प of secret society carbonari, अब जिसे revolutionaries के बारे में पढ़ा कि वह बहुत सारी secret societies बना रहे थे, उसी तरह एक secret society थे, carbonari, जिसके ये member थे, अब क्योंकि जोजेपे मजीनी एक बहुत ही important revolutionary थे और इन्होंने बहुत ऐसे major attempts भी किये थे, किस चीज़ के लिए, जो कह सकते हैं, revolution attempts थे, और क्योंकि ये चाहते थे कि लोगों में liberalism और nationalism का idea spread हो, तो उस वज़ा से 1831 में क्या हुआ, he was sent to exile for attempting revolution in Liguria, अब हो क्या रहा है कि 1830 में इन्हें आप कह सकते हैं, exile में भेज दे हैं, जहां पे रहते थे, वहां से इन्हें निकाल दिया गया, इन्हें किसी और जगा भेज दिया गया, क्योंकि इन्होंने क्या गलती कर दी थी, उस ताइम के conservatives के हिसाब से कि इन्होंने revolution लेके आने की क RCS and Young Europe in Bern, जब ये exile में थे, यानि आप कह सकते हैं कि जब आपको किसी area से बाहर कर दिया जाता है, वहां की government की तरफ से, तो उसके बाद जब ये दूसरी जगा गए, तो इन्होंने क्या किया, पहले तो इन्होंने एक Young Italy नाम की एक society बनाई, कहां पे? मर्सीयस में, और दूसरा इन्होंने Young Europe नाम की society बनाई, Bern में, एम इनका क्या था? एम था to unify Italy, क्योंकि इटली जो था न, वो अलग-अलग तुकडो में बटा हुआ था, वहां पे एक single country वो नहीं होता था पहले, वो अलग-अलग तुकडो में बटा हुआ था, तो क्योंक कि एक revolutionary थे, तो इनकी एक सोच थी कि मुझे Italy को एक देश के तौर पे देखना है, एक nation state के तौर पे देखना है, और उसके लिए इनोंने अलग-अलग groups बनाए, जो किस चीज के लिए work करेंगे, Unification of Italy के लिए work करेंगे, अभी जो groups बनाए इनोंने, इनके members कौन थे, इनके members हुआ करते थे, किस तरह की लोग जो लाइक-माइड़ यंग लोग थे, किन-किन जगाओं के रहने वाले थे ये लोग, Poland, France, Italy and German states, अब जब हम वर्ड यूज कर रहे हैं, जर्मन स्टेट्स तो आप यहां पे यह समझ लीजे कि उस वक्त यह भी एक तरह सी उनिफाइड नह थे, क्योंकि उनका भी एक एम क्या था कि हमें फाइनली नेशन स्टेट का कंसेप्ट जो है, वो अपने अपने अरियास में लेकर आना ही है, मजीनी का एम उनिफाइड नही करना, इटली को, नाशनलिज्म लेकर आना, अपने अरिया में और यह जो बाकी लोग हैं, यह भी अपना एक aim लेके चल रहे हैं कि इनको भी अपने-पने एरिया में नेशन स्टेट का concept लेकर आना है So, following him, secret societies were formed in Germany, France, Switzerland and Poland मजीनी के साथ भी कुछ लोग जुड़े हैं और अपने-पने एरियास में भी, यानि कि Germany, France, Switzerland and Poland में भी लोग अपनी-पनी secret societies बनाने लगे क्योंकि सबकी इच्छा क्या है कि हमें liberalism चाहिए, conservatism नहीं चाहिए अब मजीनी's non-stop opposition towards monarchy and his vision of democratic republic were the reasons for fear among conservatives यानि जो मजीनी थे, उन्होंने बहुत ही कह सकते कि non-stop प्रयास किया था कि क्या प्रयास थाम का कि मुझे मनार्की को हर तरह से खतम करके ही हटना है क्योंकि उनकी एक सोच थी कि मुझे अपने area में, अपने देश में क्या लेके आना है democratic republic, यानि democracy होनी जाहिए, जहां लोगों के पास हक हो किस चीज का अपनी government खुद चूज करने का, वो इसे लेके आना चाहते थे और उनकी इतने non-stop ये प्रयास थे कि इसकी वज़ा से बहुत से conservatives उनसे डरने भी लगे थे So I hope आपको इस वीडियो में ये समझ आ गया होगा कि जो आइडिया है nationalism का, इसको किस तरह से implement किया गया कहाँ पे योरोप में क्योंकि हमने आज के वीडियो में ये जाना कि पहले जो योरोप था वो अलग-अलग kingdoms और टचेस में बटा होगा था लेकिन दीरे दीरे जो लोग थे वहां के उन्होंने डिमार्ड किया, कुछ उन्होंने लिबर्टी मांगी, कुछ equality और कुछ rights के लिए दिमार्ड किया और वो ने मिलने भी लगे थे लेकिन बाद में क्योंकि Napoleon की हार होगी थी तो दोबारा से conservatism की तरफ return हो गया था Europe लेकिन फिर revolutionaries के attempts की वज़ा से जो वहाँ के conservatives थे वो क्या होने लगे थे उनसे खौफ खाने लगे थे डरने लगे थे So with this we come to an end of our video